दोस्तो आप कलपना कर सकते हैं कि कोई फिल्म दस दिन के अंदर बन कर कम्पलीट हो जाए तो जी हां दोस्तो धमाका कार्तिक कारण की most वेटेड फिल्म फाइनली नेट्फिक्स पर लिज हो गई है तो आज उसी का रिविव करेंगे दोस्तो कि कैसी बनी है फिल्म क्या आपक कार जो अब रेडियो जोकी बन चुका है उसके यहां एक कॉल आता है दोस्तो और कॉल पे आवाज आती है अगर आप मेरी बात नहीं सुनेंगे तो मैं एक पुल को बम से उड़ा दूँगा सिरियसली नहीं लेते दोस्तो लेकिन उसके बाद बम से उड़ा दिया जाता है तो क्यूं होता है आखिरकार क्या मनवाने की कोशिस करता है जिन होने बम को उड़ाया तो पूरी फिल्म में दोस्तो इसी वे कहानी आगे बढ़ती हुई नजर आती है पूरी फिल्म की बात करूं दोस्तो लगभग एक कमरे में ही पूरा सूट कर दिया गया है और क्या thrilling moment ह दोस्तो आपको पलक जपकाने तक का मौका नहीं मिलेगा फ्रिलिंग मुवमेंट कूट कूट कर भरे गए हैं आप अंदाजा नहीं लगा पाएंगे कि अगले छणों में क्या होने वाला है हाँ आपको फिल्म देखते समय दोस्तो नसरुदीन साह और अनुपम खेर की अवेस डे फिल्म जरूर याद आएगी क्योंकि उस फिल्म में भी फोन पे हीरो और विलन के बीच लगातार वारतलाब होता रहता है और इसमें भी कुछ ऐसा ही होता दिखाई देता है वैसे तो बता दू ये कॉरियन फिल्म की रिमेक है दोस्तो मैंने तो और इजिनल कॉरियन फिल्म नहीं दखी तो मुझे अंदाजा नहीं कि वो बेश्ट है या ये बेश्ट है लेकिन जो मैंने धमाका का एक्सपिरेंस किया दोस्तो मस्ट वाच है अगर आपके पास देड़ गंटे पौने दो गंटे की टाइमिंग अगर फ्री है तो आप जरूर इस फिल्म को देखिए दोस्तो बहुत ही इंगेजिंग और थ्रिलिंग है वहीं कारती कारें की प्रफॉर्मेंस की बात करूं दोस्तो आई थिंक उनकी ये सबसे बेश्ट प्रफॉर्मेंस जो अभी तक की निकल क्याई है और अंत तक आते आते फिल्म एक सोशल मैसेज भी देती हुई नजर आती है दोस्तो जो आपके दिल को छूलेगी तो मैं जरूर रिकेमेंड करूंगा आपको ये फिल्म जरूर देखनी चाहिए नेट्फलिक्स पे एविलेबल हो चुका है